देखो, इस वीडियो को देखने के बाद आपका नज़रिया photoshop के बारे में बिल्कुल बदल जाएगा। अभी तक आप photoshop के बारे में सोचते होगे कि जब भी हम अपना कोई फोटो लेके जाते हैं उसको एडिट करने के लिए बहुत तरह तरह के हमको चीज़ें अप्लाई करनी होंगी, पेड photoshop सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना पड़ेगा, photoshop का लेटेस्ट वर्जन रखना पड़ेगा। लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद ना तो आपको photoshop इंस्टॉल करना है, ना ही आपको बहुत ज़्यादा जटिल एडिटिंग सीखनी है। photoshop का एक नया टूल जो ब्राउज़र से आप यूज़ कर सकते हैं उसका नाम है Adobe Firefly, और उसमें भी एक और नया लेटेस्ट अपडेट आया है Generative Fill. ये वीडियो देखने के बाद आप बहुत सारी ऐसी चीज़ें सीख जाएंगे जो शायद बहुत लोगों को इम्पॉसिबल लगती होगी। एक तरह से जादू है ये टूल। इस टूल को चलाने के लिए सीखने की ज़रूरत नहीं है, क्रिएटिव माइंडसेट की ज़रूरत है। आप अपने दिमाग में सोचो और वो चीज़ वो जनरेट करके दे देगा। अब देखो, स्क्रीन पे जो ये फोटो देख रहे हो ना, ये पहले ऐसा था, और ये दूसरा वाला फोटो देख रहे हो ना, ये भी पहले ऐसा था। बस आपको सोचना है कि मुझे करना क्या है। तो गूगल पे आ जाओ और यहाँ पे टाइप करो Adobe Firefly, और यहाँ पे आपको सबसे पहला ऑप्शन मिल जाएगा Adobe Firefly का, इस पे क्लिक कर दो और यहाँ पे कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको दिखेगा। अब यहाँ पे आपको यहाँ क्लिक करना है एक्सप्लोर Firefly beta पे, और जैसे आप इस पे जाओगे तो देखो यहाँ पे कुछ चीज़ें आपको दिखेंगी, बड़ा ध्यान से देखना। सबसे पहला है यहाँ पे ऑप्शन टेक्स्ट टू इमेज का, उसके बाद Generative Fill का, और तीसरा ऑप्शन है टेक्स्ट इफेक्ट का। चौथा ऑप्शन यहाँ पे जो आपको मिल जाता है वो है जनरेटिव रीकलर का। इसके बाद बहुत सारी चीज़ें और भी हैं जिन पे अभी काम चल रहा है और उनको अभी तक बनाया नहीं गया। जैसे जैसे ये आते जाएंगे वैसे वैसे यहाँ पे भी ये आपको फ्री में यूज़ करने के लिए मिल जाएंगे। अब यहाँ पे ये जो ऑप्शन है ये बहुत काम का है। जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था कि आप फोटो के ऊपर कुछ भी कर सकते हो, जो चाहो सो कर सकते हो। इसका सबसे पहला ऑप्शन हम यूज़ कर देखेंगे टेक्स्ट टू इमेज कैसे काम करता है। सिंपल आपको यहाँ से जनरेट ऑप्शन पे क्लिक करना है। अच्छा, वैसे ये सारी चीज़ें photoshop के लेटेस्ट वर्जन में आई हैं, photoshop 2023 में, और अगर वो आपके पास नहीं है तो आप इसको यूज़ करिए, बिल्कुल फ्री में आप बहुत सारी चीज़ें यूज़ कर पाएंगे। सो, यहाँ आपको कोई एक बैकग्राउंड create करनी है, कुछ भी create करना है, तो नीचे जैसे गूगल में सर्च बार होता है ना, बिल्कुल वैसे ही यहाँ पे आपको डिस्क्राइब करना है अपनी इमेज के बारे में। और अभी ये सिर्फ इंग्लिश में समझता है, तो इंग्लिश में आप यहाँ पे जो भी लिखेंगे वो आ जाएगा। और अगर आप बहुत अच्छी इंग्लिश नहीं जानते हैं तो सिंपल आपको गूगल ट्रांसलेट पे चले जाना है। यहाँ पे आपको कुछ भी सोचना है किसी भी तरह की इमेज के बारे में, यहाँ पे ट्रांसलेट होकर जो वर्ड आ जाए वो उठा के वहाँ पे रख दो। मुझे हरी भरी घाटी चाहिए जिस पे बहुत सारे फूल हों और नदियाँ हों। तो देखो मैंने यहाँ पे कुछ हिंदी में लिख लिया, हिंदी का जो ट्रांसलेट होकर यहाँ पे आया, क्योंकि इंग्लिश मुझे नहीं लगता कि मैं इतनी कठिन इंग्लिश यहाँ पे बना पाता कि, तो ये आपने हिंदी में लिख लिया, इसका ट्रांसलेशन यहाँ पे आ गया, क्योंकि कल्पनाएं अगर आपको करनी है तो हिंदी भाषा में मुझे लगता है ज़्यादा सरलता से हो जाती हैं, लेकिन मजबूरी है कि इंग्लिश यहाँ पे इस्तेमाल करनी है, तो ये हमने यहाँ पे पेस्ट कर दिया।
उसके बाद हम यहाँ से इसको जनरेट करके देखते हैं कि ये जो हमने अभी कल्पना की है उसके आधार पे क्या बना सकता है। अब यहाँ पे जैसे ये इमेज जनरेशन के ऑप्शन पे आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको देखिए इस साइड में कुछ ऑप्शन और मिलेंगे। देखो ये इमेज जनरेट हो गई है फिलहाल के लिए। जैसा मैंने यहाँ पे ये प्रॉम्प्ट डाला था, इसे प्रॉम्प्ट कहते हैं। तो यहाँ पे देखो मैंने लिखा था हरी भरी घाटी हो, नदियाँ हों और सफ़ेद जो मोर हैं वो डांस कर रहे हों। तो ऐसा इसने कुछ इमेजिन किया है। इसके बाद यहाँ पे आता है ये साइज़ का ऑप्शन। साइज़ के ऑप्शन से यहाँ से आप अलग अलग तरह के साइज़ निकाल सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे वाइड स्क्रीन सेलेक्ट करूँगा। उसके बाद यहाँ पे आता है कंटेंट टाइप, आपको किस तरह का चाहिए, आर्ट चाहिए, फोटो चाहिए या ग्राफिक चाहिए, क्या चाहिए। तो आप एक एक करके चारों को सेलेक्ट कर लीजिएगा। पहले मैं दिखा देता हूँ कि ये वाइड स्क्रीन में कैसा आपको दिखाई देगा फोटो, उसके बाद हम ये चारों ऑप्शन सेलेक्ट करके देखेंगे। देखो वाइड स्क्रीन में ये फोटो कुछ इस तरह का है। देखो खूबसूरत पेंटिंग बनाई है क्योंकि यहाँ पे हमने आर्ट सेलेक्ट कर रखी थी। अभी जैसे हम फोटो सेलेक्ट करेंगे तब क्या आएगा। देखो अभी हमने यहाँ पे फोटो सेलेक्ट किया है और आप देखो कि फोटो जब हमने सेलेक्ट किया है तो कुछ चीज़ें रियलिस्टिक जैसी हमें यहाँ पे दिखने लग गई हैं। तो घाटियाँ हैं, नदियाँ हैं और ये देखो कितना खूबसूरत सा इसने मुझे एक चित्र बना के दे दिया। इसी तरह से आप नीचे जाके देखोगे ना तो यहाँ पे आपको जो स्टाइल है इस इमेज का वो अलग-अलग तरह के स्टाइल यहाँ पे मिल जाएंगे। जैसे यहाँ पे ये लेयर्ड पेपर स्टाइल अगर आप सेलेक्ट करेंगे तो जैसे मैं इस पर क्लिक करूंगा और जनरेट करूंगा तो यहाँ पे लेयर्ड पेपर स्टाइल का एक फ़ोटो आ जाएगा। जैसे कोई जो पेंटिंग है वो कागज़ से काट के बनी हो, तो ये उस जैसा तो नहीं आएगा जैसे पहला आया था, लेकिन थोड़ा सा अलग आएगा। तो देखो इस बार ये जो पेंटिंग बनी है ये थोड़ी सी पेपर जैसी लग रही है कि ये पेपर से काट के बनाई हो। तो ये समझ गए आप, यहाँ पे ये जो सारी चीज़ें दे रखी हैं वो इसलिए दे रखी हैं कि आप अपने ग्राफिक को और भी ज़बरदस्त कैसे, मतलब बहुत क्रिएटिव आप बना सकते हो। इसके बाद देखो यहाँ पे कलर टोन दे रखा है, यहाँ पे लाइटिंग दे रखी है, आप किस तरह की आपको लाइट चाहिए। और देखो यहाँ पे कंपोजिशन दे रखा है कि आपको क्लोजअप चाहिए, ब्लरी बैकग्राउंड चाहिए, किस तरह का चाहिए, आपको नैरो डेप्थ फील्ड चाहिए, किस तरह का चाहिए। तो एक हम यहाँ से इसको क्लिक करेंगे और यहाँ से हम ये जो हमने स्टाइल सेलेक्ट किया ना इसको हटा देंगे। अभी हम यहाँ पे ले लेते हैं डिजिटल आर्ट, ठीक है, इसको छोड़ देते हैं, डिजिटल आर्ट ले लेते हैं, या सारी सब कुछ हटा के और हम यहाँ पे ग्राफिक बना के देखते हैं। तो देखो इस बार जो इमेज है वो कुछ इस तरह की जनरेट होकर मेरे पास आई है। इसी तरह से आप जो चाहो प्रॉम्प्ट यहाँ पे डाल सकते हो। मैंने आपको बता दिया कि अगर आपको इंग्लिश में नहीं समझ में आ रहा तो हिंदी में जाओ, गूगल में ट्रांसलेट करो और उसको डाल दो। अब देखो ये तो हो गया बैकग्राउंड बनाना, लेकिन ये वाला जो टेक्स्ट इफेक्ट है ना ये तो इससे भी ज़बरदस्त है। देखो यहाँ पे आपको जनरेट पे क्लिक करना है और आप देखोगे तरह तरह के टेक्स्ट आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे। इसमें नीचे सर्च बार में दो ऑप्शन दिए गए हैं, पहला है जनरेट टेक्स्ट और दूसरा ऑप्शन है यहाँ पे describe the text effect you want to generate. यानी यहाँ पे पहले आपको टेक्स्ट डालना है, उसके बाद में टेक्स्ट को किस तरह का दिखाना है वो एंटर करना है। तो यहाँ पे अपने कंपनी पीसी स्किल का नाम मैं यहाँ पे एंटर कर देता हूँ, सारे वर्ड्स मैं कैपिटल में लिखूंगा।
ठीक है, इसके बाद में मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए मदरबोर्ड स्टाइल, आ, कुछ आ जाए उसके अंदर वायरिंग हो और सारी चीज़ें हो, तो मैं यहाँ पे मदरबोर्ड वायरिंग यहाँ पे टाइप करूँगा। ठीक है, मैंने मदरबोर्ड वायरिंग यहाँ पे लिख दिया। अब मैं इसे जनरेट करके देखता हूँ। तो देखो पीसी स्किल आ गया। अब जैसे पिछले वाले में आपने देखा था कि यहाँ पे कुछ अलग तरह की चीज़ें आ रही थी, तो यहाँ पे अब देखो सैंपल प्रॉम्प्ट्स आ रहे हैं। आप इसमें से चाहो कोई सेलेक्ट कर सकते हो। इसके बाद में मैच शेप लिखा हुआ आ रहा है, आपको टाइट चाहिए, मीडियम चाहिए, लूज चाहिए, तो अगर टाइट शेप चाहिए तो आप टाइट शेप सेलेक्ट कर लीजिए। इसके बाद नीचे आता है फॉन्ट का ऑप्शन और उसके बाद आ जाता है बैकग्राउंड का ऑप्शन। तो ये चार ऑप्शन आते हैं और जैसे आप सेलेक्ट करोगे इन चारों में से कुछ भी, तो देखो अभी पीसी स्किल जो मैंने लिखा था उसके अंदर आप देख रहे हो कि ये जो वायरिंग टाइप की है मदरबोर्ड की वो आ गई है। देखो ये आई के अंदर भी आप देख सकते हो, एल के अंदर भी देख सकते हो। तो ये जनरेट करेगा और जनरेट करके सारे लेटर्स के ऊपर ना वही इफेक्ट अप्लाई करके दे देगा। देखो कितना कूल लग रहा है। अच्छा, यहाँ से क्या करते हैं हम, यहाँ से फॉन्ट भी हम बदल सकते हैं। तो जैसे अगर ये फॉन्ट आपको अच्छा ना लग रहा हो तो यहाँ से आप क्लिक करके दूसरा फॉन्ट ले सकते हो। देखो इस फॉन्ट के अंदर थोड़े से जो अक्षर है ना वो बोल्ड हैं। अब यही वाला जो प्रॉम्प्ट है अगर वो इस पे अप्लाई होगा तो बहुत खूबसूरत लगेगा। देखो लग रहा है ना अच्छा। इसके बाद देखो नीचे आपको जाना है और यहाँ से बैकग्राउंड सेलेक्ट कर ली है। तो इस बैकग्राउंड के ऊपर ये ऐसा लग रहा है, इस बैकग्राउंड के ऊपर ऐसा लगेगा और ब्लैक के ऊपर ये कुछ ऐसा लगेगा। अच्छा, इसमें से आपको कुछ नहीं लेना है तो यहाँ से सैंपल प्रॉम्प्ट्स को सेलेक्ट कर लो। यहाँ पे सैंपल बहुत सारे प्रॉम्प्ट्स दिए गए हैं। अब जैसे मैं ये वाला लेता हूँ, जैसे ब्रेड टोस्ट वाला, और अभी पीसी स्किल पे अप्लाई करके देखता हूँ कि अगर पीसी स्किल ब्रेड टोस्ट जैसा होता तो कैसा लगता है। देखो जरा कितना खूबसूरत इसने बना दिया है कि जैसे ये जो पीसी स्किल है वो ब्रेड से बना हो। यहाँ पे अपना नाम भी आप लिख सकते हो। देखो मैं अपना नाम लिख के दिखा देता हूँ आपको। मैंने केवल अभी लिखा है और आप देखो कि अभी को भी ब्रेड के जैसा जनरेट करके आपको दे देगा। यहाँ पे देखो कलर मार्वल्स दे रखे हैं, इस पर क्लिक करोगे तो ये कलर मार्वल जैसा हो जाएगा। ये देखो कितना खूबसूरत इसने बना दिया। और यहाँ पे देखो ये ब्रोकन ग्लास है। अब ये देखो ब्रोकन ग्लास से आपका नाम लिख के आ गया। ये वायर वाला इफेक्ट है, तो देखो वायर से मेरा नाम लिखा हुआ आ गया। और लास्ट में देखो खूबसूरत सा एक इफेक्ट दे रखा है ये फ्लावर्स वाला। अगर आपको चाहिए ना फ्लावर्स से घिरा हुआ आपका नाम बड़ा खूबसूरत सा आ जाए या किसी भी ब्रांड का नाम आप लिख रहे हो तो इससे बना सकते हो। ये देखो कितना खूबसूरत सा इसने एक नाम मुझे यहाँ पे लिख के दे दिया। तो ये था टेक्स्ट इफेक्ट वाला ऑप्शन, जिससे आप बहुत सारी चीज़ें कर सकते हो। आपके दिमाग में जो कुछ भी आ रहा हो, प्रॉम्प्ट नहीं आ रहा है, मैंने बता दिया, ट्रांसलेट पे चले जाओ।
क्या आपको पता है कि आप ये वीडियो देखने के बाद आप में से कोई पाँच लकी लोग अपना साढ़े सात हज़ार रुपये का फ़ायदा कर सकते हो हमारे सारे प्रीमियम पेन ड्राइव कोर्सेज पर। चलिए जल्दी से समझा देता हूँ।
तो आपको करना क्या है, आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाना है। यहाँ पर आपको ज्वाइन पेन ड्राइव कोर्स का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इससे आप पहुँच जाएंगे हमारी ऑफलाइन पेन ड्राइव कोर्स की वेबसाइट पर। यहाँ पर आपको एक पेन ड्राइव कोर्स दिखाई देगा, A to Z computer mastery course. इस कोर्स में पूरे 19 प्रोफेशनल कोर्सेज शामिल हैं जो कि लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ आपको मिलने वाले हैं, जिसके साथ आपको हमारा खूबसूरत सा ये एक्सेल मग, हमारा प्रीमियम माउस पैड जिस पर भी बहुत सारे शॉर्टकट कीज आपको प्रिंट करके मिलेंगे, एक फ्री ओ और हमारा जो पेन ड्राइव है वो मिलेगा, जो कि आपको लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ में मिलता है, जिस पर आपको कभी भी इंटरनेट की आवश्यकता नहीं होगी हमारे कोर्सेज को देखने के लिए। ये पेन ड्राइव चार डिवाइसेस पे काम कर सकता है, आपके पीसी पर, आपके मोबाइल फ़ोन पर, टैब पर और आपके एंड्रॉयड स्मार्ट टीवी पर। अब यहाँ पर इस समय अगर इस कोर्स को आप बाय करते हैं तो यहाँ पर 60 परसेंट का डिस्काउंट चल रहा है, जिससे ये कोर्स आपको लगभग चार हज़ार रुपये का पड़ेगा। लेकिन अगर आप कूपन कोड यूज़ करते हैं, जो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, तो आप में से पाँच लोगों को ये कोर्स केवल और केवल ढाई हज़ार रुपये में मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको कूपन कोड यूज़ करना है double nine P C double two और इसको यहाँ पे अप्लाई कर देना है। जैसे आप कूपन कोड अप्लाई करेंगे तो आप देख रहे हैं ये कोर्स आपको केवल चौबीस सौ निन्यानवे यानी पच्चीस सौ रुपये का मिलेगा। तो जो भी पाँच लोग पहले ये कूपन कोड यूज़ करेंगे उनको इस कूपन कोड का फ़ायदा मिल जाएगा। अब आ जाते हैं इसके मेन एलिमेंट के ऊपर, जिसका नाम है Generative Fill. और ये क्या क्या कर सकता है आपके लिए, तो यहाँ पे आपको क्या करना है, अपना कोई फोटोग्राफ अपलोड करना है। तो ये फोटो है माधव का, जिसमें हम वृंदावन गए थे, वृंदावन में वो नाव में बैठा था और यहाँ पे मुझे कुछ एलिमेंट्स ऐसे लग रहे हैं जो मुझे फोटो में नहीं चाहिए। अब यहाँ पे आप उन एलिमेंट को ये वाले टूल के साथ में, रिमूव टूल के साथ में सेलेक्ट करोगे। अब जैसे ये नाव के दो खंभे हैं, ऊपर ये जो पर्दा लगा है ये नहीं चाहिए मुझे, चाहिए खुला आसमान आ जाए। सो यहाँ से आपको सिंपल करना क्या है, ये सब कुछ इस तरह से रिमूव वाले टूल से जाके ब्रश से सेलेक्ट कर लेना है और इसको इरेज कर देना है। जहाँ तक आपको नहीं चाहिए पूरा सब कुछ हटा दो, ये सब हटा दो यहाँ से, ठीक है ना। सब हम सेलेक्ट कर लेते हैं इस तरह से। एंड सिंपल, मैं यहाँ पे कोई प्रॉम्प्ट भी नहीं देने वाला हूँ, मैं यहाँ से सिंपल इसे रिमूव करूँगा और ये इसको पता चल जाएगा कि मुझे क्या चाहिए। मेरे को ये सारी चीज़ें नीट एंड क्लीन चाहिए, मेरे को ऊपर आसमान चाहिए, इसको खुद से पता चल जाएगा, बाकी सारी चीज़ें हटा देगा और मेरे को एक नीट एंड क्लीन फोटो ये बना के दे देगा। देखो कुछ इस तरह से। अब देखो यहाँ पे मैंने जो ऊपर आपको बादल दिख रहे हैं, जो आकाश दिख रहा है, मैंने कोई एडिटिंग नहीं करी है। यहाँ पे आप देखो, यहाँ पे कुछ पिलर्स लगे थे, वो बिल्कुल गायब हो गए और उसकी जगह प्रॉपर तरीके से आप देखो कि जो बैकग्राउंड है, जो सारी चीज़ें हैं, लग ही नहीं रहा है कि यहाँ से कुछ गायब हुआ है। अब देखो यहाँ पे कुछ चप्पल रखी हैं, इनको भी हमें रिमूव करना है। तो सबसे पहले तो हम ये वाले चार ऑप्शन इसने हमें दिए हैं, चार ऑप्शन हम देख लेते हैं कि कौन कौन से ठीक लग रहे हैं हमको। ये वाला ऑप्शन ठीक लग रहा है, इसे हम कीप करते हैं और ये चप्पल जो रखी है इनको भी हम रिमूव कर देते हैं। यहाँ से हमने सेलेक्ट की ये चप्पलें और यहाँ से हमने रिमूव का ऑप्शन क्लिक कर दिया। तो अभी कुछ ही देर में ये वाला जो एरिया है ये रिमूव हो जाएगा और जो प्रॉपर जो बैकग्राउंड है, जो नाव का सरफेस है, वो आ जाएगा। ये देखिए इस तरह से। सो इसे भी हम यहाँ से कीप कर लेते हैं। वैसे हमें चार ऑप्शन देखने चाहिए थे क्या क्या आए थे। ये यहाँ पे माधव के सिर पे एक क्राउन लगाना है, तो हम दोबारा से इंसर्ट के ऑप्शन पे जाएंगे और इसको थोड़ा सा जूम कर लेंगे। सर वाले एरिया को हम सेलेक्ट करेंगे, सिर्फ इतना इतना। मुझे जो क्राउन लगाना ना वो इसी एरिया में लगाना है। ऊपर बाल भी दिखाई देते रहे और यहाँ पे क्राउन भी आ जाए, तो मुझे यहाँ पे लिख देना है क्राउन। ठीक है, अब मुझे यहाँ पे क्राउन ऐड कराना है तो मैं इसे यहाँ से जनरेट करने के लिए बोलूँगा। और यहाँ पर आप देखिए, अब मैं आगे आपको बढ़ा के दिखाता हूँ। ये इस तरह से देखो यहाँ पे ये सर पे क्राउन लगा सकता है।
अच्छा, अभी आपको फूल भी रखने होते हैं ना, तब भी ये इसको वहाँ पे फूल लगा देता है। अभी ये चार ऑप्शंस भी अगर आपको नहीं अच्छे लगते हैं या आपको बिल्कुल ये लगाना ही नहीं है, आपने मतलब ऐसे ही प्रॉम्प्ट डाल दिया था देखने के लिए, टेस्ट करने के लिए, तो यहाँ से आप इसे कैंसिल भी कर सकते हो। और यहाँ पे आ, मैं इसकी जगह मुझे लगाना है सनग्लास। देखो मैंने यहाँ पे लिखा है मुझे सनग्लास चाहिए गोल्डन कलर का, मैं इसको यहाँ से जनरेट करूँगा उस एरिया में जिस एरिया में मैं क्राउन चाह रहा था, अब वहाँ सनग्लास आ जाए। तो देखो यहाँ पे अभी मुझे कुछ ऑप्शन मिले हैं सनग्लास के, तो मैं ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट कर लेता हूँ, इसे कीप कर लेता हूँ। अभी एक बार आपको फोटो मैं दिखा देता हूँ दोबारा से। देखो अभी ये फोटो के अंदर जो पुराना वाला फोटो था वो ये था और ये नया वाला फोटो ये है। तो मान लो माधव ने यहाँ पे देखो चप्पल पहनी है नाव के अंदर, मैं चाह रहा हूँ कि वो शूज़ पहने, तो मैं यहाँ से ये पूरा चप्पल वाला जो एरिया है इसको सेलेक्ट करूँगा इस तरह से, ठीक है। ये मैंने एरिया सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ शूज़ और इसे यहाँ से मैं जनरेट कर देता हूँ। तो आप ज़रा ध्यान से देखिए कि जिस कंडीशन में माधव बैठा है उसी कंडीशन में स्पॉट शूज़ जनरेट हो गया है। अभी चार ऑप्शन यहाँ से दिए हैं, अगर कोई ऑप्शन आपको अच्छा लगता है तो आप उसे अप्लाई कर दीजिए, अदरवाइज आप यहाँ पे मोर के ऑप्शन पे भी जाके चार और नए शूज़ यहाँ से जनरेट करा सकते हैं, ठीक है। अभी ये रखना है तो ठीक है, नहीं तो यहाँ से आप कैंसिल कर सकते हैं, इसे यहाँ से क्लियर कर सकते हैं। तो ये तो हो गई बात यहाँ पे फोटो में कुछ चेंजेस करने की। अभी अगर आप चाहें तो फोटो के जो बैकग्राउंड है ना उसको भी बहुत ज़बरदस्त तरीके से बदल सकते हैं। अब जैसे पीछे ये जो बैठे हैं ये सज्जन आपको बिल्कुल रिमूव करने हैं तो भी आप कर सकते हैं, सिर्फ रिमूव पे आपको जाना है, पूरा आपको सेलेक्ट कर लेना है जहाँ जहाँ से इनको हटाना है, ये पूरा इनको हम यहाँ से सेलेक्ट कर लेते हैं पूरे तरीके से। थोड़ा सा अगर हम माधव के बाल भी ले लेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ai उसको वहाँ पे जनरेट कर देगा। सो ये हमने यहाँ से पूरी तरीके से रिमूव किए। ये जो इनका डंडा है ये भी हम हटा देते हैं इधर साइड से भी, ठीक है, इस तरह से पूरा हटा देंगे, इसको करेंगे हम रिमूव। अब देखिए ये रिमूव हो गया है। अब चार ऑप्शन यहाँ पे दिए गए हैं, आप जो भी ऑप्शन यहाँ पे अप्लाई करना चाहें कर सकते हैं इस तरह से। अब देखो इस फोटो में कई सारी चीज़ आपको दिख रही होंगी, इसी तरह से इस फोटो को भी आप पूरी तरीके से रिमूव कर सकते हैं, केवल बच्चे आपको दिखाई दें तो जैसे ये चप्पलें हैं इनको आप यहाँ से हटा दीजिए, ये पीछे जो लोग बैठे हैं इनको भी आप इस तरह से सेलेक्ट करके बहुत आराम से हटा सकते हैं। यहाँ से इनको भी हम सेलेक्ट कर लेते हैं, ये हमने यहाँ से हटा दिया इनको, ये जो नाव है इसको हम हटा देते हैं, और ये वाला जो बीच आ रहा है ये, और नीचे एक ये पर्सन कोई दिख रहे हैं इनको भी हम सेलेक्ट करके इस तरह से ये जो चीज़ें हमें हटानी है एक्स्ट्रा उनको हम सेलेक्ट कर लेते हैं। और इसके बाद जैसे हम इसे रिमूव करेंगे तो कुछ ही सेकंड्स के अंदर जो सारा अनवांटेड आपके पिक्चर के अंदर जो भी लोग आ रहे हैं वो सब रिमूव हो जाएंगे। देखिए बिल्कुल जादू की तरह यहाँ से बिल्कुल सारी चीज़ें गायब हो गई हैं। अब आपको कुछ और अच्छा चाहिए, पिक्चर का कुछ शेड बदलना है, कुछ और सारी चीज़ें करनी है तो आप कर सकते हैं। तो जैसे इस जगह पे मुझे कुछ फूल चाहिए तो यहाँ से मैं इंसर्ट वाले ऑप्शन पे जाऊँगा, पहले मैं इसे सेव कर लेता हूँ और इस जगह पे आ, कुछ मैं फूल डाल देता हूँ।
तो यहाँ पे इस तरह से आप ये ऐड करा सकते हैं। तो ये था adobe का फ्री टूल जिसका नाम था Firefly, जिसके अंदर हमने generative ai और टेक्स्ट जनरेट करके देखा और इमेज टू टेक्स्ट जनरेट करके देखा। लेकिन यही फीचर सेम photoshop में भी आ चुका है। पहले से ही photoshop बहुत ज़बरदस्त था फोटो एडिटिंग के मामले में, लेकिन जब से ये generative ai आया है तब से तो ये कमाल हो गया है। तो photoshop का ये generative AI photoshop के बीटा वर्जन में अवेलेबल है, जिसको हमने क्रिएटिव क्लाउड से डाउनलोड कर लिया है और अब हम इसे टेस्टिंग करने वाले हैं। तो कुछ इस तरह का इसका इंटरफेस है। तो देखो अभी ये बीटा वर्जन में जब ये पूरी तरीके से लॉन्च हो जाएगा तब तो ये कमाल ही हो जाएगा। तो हमारा पहला चैलेंज है photoshop के generative ai को, ये भगवान शिव की फोटो जिसे हम चाहते हैं कि वो कैलाश पर्वत पे दिखाई दे। तो इसके लिए करना क्या है, सबसे पहले आपको क्रॉप के टूल पे जाना है और यहाँ से थोड़ा सा साइज इसका बड़ा कर देना है इस तरह से। अब पहला चैलेंज तो हम ai को देंगे कि ये यहाँ की जो नीचे की बैकग्राउंड है जो हमें नहीं दिखाई दे रही है उसको बनाए। तो यहाँ से हम Generative Fill पे क्लिक करेंगे और जनरेट कर देंगे। तो अब देख लेते हैं कि इस हिसाब से ये बैकग्राउंड को कैसा बनाता है। तो देखो यहाँ पे अभी इसने कुछ इस तरह का बैकग्राउंड बना के दे दिया है और नीचे तीन ऑप्शन हमको दिए हैं, जो भी ऑप्शन अच्छा लगे आप उसे इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन ये जो बैकग्राउंड इसने बना के दिया है ये इस इन्वायरमेंट के हिसाब से हमें दिया है। तो यहाँ पे बहुत जो इंपॉर्टेंट रोल है photoshop का, ये जो AI टूल है ये आसपास के एनवायरनमेंट को ट्रैक करता है। अगर मैं यहाँ पे हिमालय पर्वत डाल भी देता, अगर मैं कैलाश पर्वत डाल भी देता, तब भी ये वहाँ पे उसको नहीं जनरेट कर पाता। एक बार मैं आपको यहाँ पे डाल के दिखा देता हूँ क्या ये उसे जनरेट करेगा। तो देखो हमने प्रॉम्प्ट में कैलाश माउंटेन डाल दिया है, हम जनरेट करके देखते हैं। देखो यहाँ पे इसने कुछ माउंटेन बनाने की कोशिश तो की है, लेकिन जो रिजल्ट हम चाह रहे हैं वो रिजल्ट यहाँ पे नहीं आया है। तो अभी हमको क्या करना है, अभी आ, हमको ये शिव जी की जो मूर्ति है इसको सेलेक्ट करना है। तो इसके लिए हम यहाँ से ऑब्जेक्ट सिलेक्शन टूल का इस्तेमाल करेंगे। तो ऑब्जेक्ट सिलेक्शन टूल से ये जो मूर्ति है वो सीधे सीधे सेलेक्ट हो जाएगी। अभी हम यहाँ नीचे देखो ये जो मेन्यू आया है इसमें हम इसे इन्वर्ट करेंगे ताकि मूर्ति को छोड़ के जो बाकी एरिया है वो सेलेक्ट हो जाए। अब हम यहाँ पे Generative Fill ऑप्शन का यूज करेंगे और यहाँ पे कैलाश माउंटेन लिखेंगे और यहाँ से जनरेट करेंगे। अभी यहाँ पे देख सकते हो कि generative ai ने पूरे बैकग्राउंड के हिसाब से यहाँ पे हमें कैलाश माउंटेन दे दिया है। अब जो तीन रिजल्ट आए हैं हम उनको एक एक करके आगे बढ़ा के देखते हैं। अब इसमें से जो कोई भी रिजल्ट हमको अच्छा लगेगा हम उसे रख लेंगे। देखो ये बहुत अच्छा यहाँ पे इन्होंने बनाया है, आ, क्योंकि मूर्ति है तो किसी ऐसे सरफेस पर रखी होनी चाहिए। अब इसको थोड़ा सा और आगे बढ़ा के देखते हैं। तो यहाँ भी इन्होंने ऐसा किया है। एक रिजल्ट और जनरेट करके हम देखेंगे, कुछ और बेटर हमको मिल जाए तो हम यहाँ पे कैलाश माउंटेन के साथ में ब्लू लेक और टाइप करेंगे, यानी झील भी हमें चाहिए, और हम फिर से जनरेट करके देखेंगे। अब देखिए ये जो इसने दृश्य बनाया है बहुत ही खूबसूरत बनाया है और जो रिजल्ट इसके साथ में आए हैं हम उनको भी एक बार देख लेते हैं। देखिए कितना खूबसूरत इसने बना दिया है। अब इस इमेज को हम यहाँ से लेयर वाइज फैटन कराएंगे और थोड़ा सा इसका साइज हम और बड़ा कर देंगे ताकि ये जो तस्वीर है वो और खूबसूरत बन जाए। अब ये चारों ब्लैंक स्पेस हमारे पास आए हैं, इनको हम यहाँ से इस तरह से सेलेक्ट कर लेंगे। अच्छा, जब भी आप generative ai का यूज़ करें तो अंदर का एरिया थोड़ा सा ज़रूर सेलेक्ट कर लें, जिससे ai को ये पता चल जाए कि आप क्या बनाने वाले हैं। तो हम ये आसपास का एरिया सेलेक्ट कर लेंगे इस तरह से।
इसको मैं इस बार ब्लैंक छोड़ूंगा, मैं इसके ऊपर छोड़ देता हूँ कि ये क्या करना चाह रहा है। अब ये देखिए, ये तस्वीर कुछ इस तरह की दिखाई देने लग गई है और बहुत ही खूबसूरत तस्वीर बनाई है। जैसा कि मैंने कहा था कि मैं इंडियन चैलेंजेस देने वाला हूँ। अब चलिए बढ़ते हैं अपने दूसरे चैलेंज की तरफ।
क्या आपको पता है कि आप ये वीडियो देखने के बाद आप में से कोई पांच लकी लोग अपना साढ़े सात हज़ार रुपये का फ़ायदा कर सकते हो हमारे सारे प्रीमियम पेन ड्राइव कोर्सेज पर। चलिए जल्दी से समझा देता हूँ।
तो आपको करना क्या है, आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में जाना है। यहाँ पर आपको ज्वाइन पेन ड्राइव कोर्स का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। इससे आप पहुंच जाएंगे हमारी ऑफलाइन पेन ड्राइव कोर्स की वेबसाइट पर। यहाँ पर आपको एक पेन ड्राइव कोर्स दिखाई देगा, A to Z computer mastery course. इस कोर्स में पूरे 19 प्रोफेशनल कोर्सेज शामिल हैं जो कि लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ आपको मिलने वाले हैं, जिसके साथ आपको हमारा खूबसूरत सा ये एक्सेल मग, हमारा प्रीमियम माउस पैड जिस पर भी बहुत सारे शॉर्टकट कीज आपको प्रिंट करके मिलेंगे, एक फ्री ओटीजी और हमारा जो पेन ड्राइव है वो मिलेगा जो कि आपको लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ में मिलता है, जिस पर आपको कभी भी इंटरनेट की आवश्यकता नहीं होगी हमारे कोर्सेज को देखने के लिए। ये पेन ड्राइव चार डिवाइसेस पे काम कर सकता है, आपके पीसी पर, आपके मोबाइल फोन पर, टैब पर और आपके एंड्रॉयड स्मार्ट टीवी पर।
अब यहाँ पर इस समय अगर इस कोर्स को आप बाय करते हैं तो यहाँ पर 60% का डिस्काउंट चल रहा है, जिससे ये कोर्स आपको लगभग चार हज़ार रुपये का पड़ेगा। लेकिन अगर आप कूपन कोड यूज़ करते हैं जो अभी मैं आपको बताने वाला हूँ, तो आप में से पांच लोगों को ये कोर्स केवल और केवल ढाई हज़ार रुपये में मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको कूपन कोड यूज़ करना है double nine P C double two और इसको यहाँ पे अप्लाई कर देना है। जैसे आप कूपन कोड अप्लाई करेंगे तो आप देख रहे हैं ये कोर्स आपको केवल चौबीस सौ निन्यानवे यानी पच्चीस सौ रुपये का मिलेगा। तो जो भी पांच लोग पहले ये कूपन कोड यूज़ करेंगे उनको इस कूपन कोड का फ़ायदा मिल जाएगा।
अब दूसरे चैलेंज के अंदर हमारे पास एक चिंपैंजी का फोटो है और हम चाह रहे हैं कि ये सामने वाली जो ग्रिड है ये गायब हो जाए और इसको हम जेल से आज़ाद करा दें। तो यहाँ पे क्या करेंगे, हम ग्रिल्स के ऊपर एक सिलेक्शन बनाएंगे इस तरह से, थोड़ा थोड़ा सा आगे पीछे हम छोड़ सकते हैं। वैसे हम सेलेक्ट करते तो देखो हमको बहुत ज़्यादा, अ, डीपली सेलेक्ट करना पड़ता और प्रॉपर तरीके से ये नहीं बनता। तो हमने ये सारे जो ग्रिल हैं ये सेलेक्ट कर लिए हैं और इस वाले ग्रिल को भी हम यहाँ तक ले लेते हैं। अब सिंपल हम इससे Generative Fill करने के लिए कहेंगे, बाकी हम कुछ और भी नहीं बोलेंगे। अब ये अपने मन से क्या करके दिखाता है आपको, हमने ये सिर्फ ग्रिल सेलेक्ट किए हैं। अब इसे सिंपल यहाँ से जनरेट करते हैं। नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना इस वीडियो के अंदर दिए गए सारे चैलेंजेस में से कौन सा चैलेंज आपको अच्छा लगा। तो देखो Generative Fill ने क्या किया कि जितनी सारी ग्रिड्स लगी हुई थी वो साथ में हटा दी हैं और मैं चाहता हूं कि यहाँ पे जिस हाथ से इस चिंपैंजी ने ग्रिल पकड़ रखी थी वहाँ पे बनाना आ जाए। सो मैं यहाँ से इस सिलेक्शन को इस तरह से करूँगा और यहाँ पे Generative Fill में जाके बनाना टाइप कर दूंगा और यहाँ से जनरेट कर दूंगा। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अब जो फोटो पहले बहुत ज़्यादा बेकार लग रहा था, ये चिंपैंजी एक जेल के अंदर बंद था, वहीं पे आप देखो ये आज़ाद हो गया है और इसके हाथ में बनाना भी आ गया है और दो तीन तरह के शेड्स हैं। अगर आप चाहो कि कलर में आप लगाना चाहो कलर में भी आप लगा सकते हो। और यहाँ से आप देखो जो ब्लैक एंड वाइट में जो फोटो का शेड है उसमें भी इसके हाथ में आप बनाना दे सकते हो। सो इस चैलेंज के अंदर भी ये photoshop का generative ai पास हो चुका है, प्रॉपर तरीके से ये समझ गया है कि हम क्या चाहते थे। अब चलिए बढ़ते हैं अपने अगले चैलेंज की तरफ, देखते हैं क्या ये उसमें भी पास हो पाता है या नहीं। देखिए यहाँ पे हमारे पास भगवान श्री कृष्ण की एक मूर्ति है। अब मैं चाहता हूँ कि ये मूर्ति का जो आधा हिस्सा है ये मुझे पूरा होके मिल जाए और इसके लिए मैं इसको एक्सटेंड करना चाह रहा हूँ। तो क्या ये कल्पना कर सकता है कि ये मूर्ति का जो नीचे का हिस्सा होगा वो कैसा होगा? चलिए देख लेते हैं। तो सबसे पहले एक क्रॉप टूल को लेंगे और इस कैनवास का जो साइज़ है उसको बढ़ा देंगे। ठीक है, ये हमने बढ़ा दिया। इसके बाद हम जाएंगे सिलेक्शन टूल पे और यहाँ से इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे Generative Fill में जाके हम श्री कृष्णा लिख देंगे सिर्फ। इसके बाद इसे यहाँ से जनरेट करेंगे। देखिए इसे नहीं पता था कि मूर्ति नीचे से कैसी होगी, लेकिन फिर भी इसने जो कल्पना की है बहुत अच्छी है। दूसरा रिजल्ट हम देखते हैं। दूसरे रिजल्ट में भी ये, अ, जो मूर्ति है एक जगह पे बैठी हुई है और तीसरा रिजल्ट इसने कुछ इस तरह का हमें बना के दिया है जो काफ़ी खूबसूरत है। तो मैं जहाँ तक समझता हूँ कि generative ai मूर्ति के साथ भी अगर इतना अच्छा काम कर सकता है तो photoshop वालों ने ना बहुत रिसर्च करी है, इंडिया के ऊपर भी करी है। तो मुझे लगता है इस चैलेंज में भी photoshop पास हो चुका है बहुत हद तक, लेकिन पूरे नंबर तो हम नहीं देंगे क्योंकि मूर्ति का जो निचला हिस्सा है वो इतना खूबसूरत अभी इसने नहीं बनाया है जितना हमने सोचा था, लेकिन फिर भी बहुत अच्छा काम दिया है। आप बताइएगा कि इस, अ, फोटो के ऊपर इस photoshop को आप कितने अंक दे सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं अपने अगले चैलेंज की तरफ और देखते हैं कि अब ये अगले चैलेंज को क्या पास कर पाता है। देखो यहाँ पे हमारे पास एक मॉडल है जो टी शर्ट पहन के बैठा है। अब हम चाहते हैं कि भाई टी शर्ट ना हो, इसके पास लेदर जैकेट हो या एक चेक की शर्ट आ जाए, फॉर्मल शर्ट आ जाए ऑफिस के लिए। तो आपको ज़्यादा कुछ भी नहीं करना है, इसको सिंपल यहाँ से जो लासो टूल है उससे सेलेक्ट कर लेना है। तो यहाँ से मैं ये पूरा एरिया सेलेक्ट कर लूँगा और ये रफली सेलेक्ट करूँगा मैं, तो इसको बहुत ज़्यादा डीपली मैं नहीं काटूंगा, इस तरह से मैं इसे सेलेक्ट कर लूँगा और Generative Fill पे जाके अब मैं यहाँ लिखूंगा फॉर्मल चेक शर्ट और इसके बाद इसे यहाँ से मैं जनरेट कर दूंगा। तो अब देखते हैं कि क्या इसकी जगह ये एक शर्ट को इस मॉडल को पहना पाता है या नहीं। तो यहाँ पे देखिए ये चैलेंज भी इसने पूरा कर दिया है। यहाँ पे अभी जो टी शर्ट थी उसकी जगह एक शर्ट आ गई है और जीन्स आप देख रहे हैं उसके अंदर भी बेल्ट आ गई है। अब इसका दूसरा रिजल्ट भी हम यहाँ से देख लेते हैं, ये कुछ इस तरह का है और तीसरा रिजल्ट जो है वो इस तरह का है। अब मुझे शर्ट नहीं चाहिए, अब मुझे यहाँ पे लेदर जैकेट चाहिए, तो मैं यहाँ पे लेदर जैकेट टाइप कर दूंगा और इसको भी यहाँ से मैं जनरेट करूँगा। तो अभी आप देख सकते हैं generative ai ने यहाँ पे लेदर जैकेट भी पहना दी है। और देखो सबसे खूबसूरत बात जो देखने की है इस फोटो के अंदर कि यहाँ पे लाइटिंग कंडीशन आप देख सकते हैं, इस तरफ रेड कलर की लाइट थी तो यहाँ पे जो शाइन आ रहा है वो भी रेड कलर का है और इस तरफ लाइट कुछ हल्के से ग्रीन कलर की थी तो इधर देखो लाइटिंग कंडीशन वही ग्रीन कलर की है और सामने का जो फोकस था वो इसने इस तरह का बनाया है। दूसरा वर्जन कुछ ऐसा है और जो तीसरा वर्जन है लेदर जैकेट का कुछ ऐसा है। तो आप बताइए कमेंट करके कि कौन सा ज़्यादा बेटर लग रहा है। अब ये जो अगला चैलेंज है इसमें मैं चाह रहा हूँ कि इसके हाथ में एक घड़ी आ जाए यहाँ पे, तो इस एरिया को मैं यहाँ से सेलेक्ट करूँगा इस तरह से और सिंपल यहाँ पे Generative Fill में मैं वॉच को लिख दूंगा। तो मैं गोल्डन वॉच लिखूंगा, आप देखिए ये क्या बना के देता है और यहाँ से मैं इसे जनरेट कर दूंगा। तब देखिए यहाँ पे एक गोल्डन वॉच आ गई है, उसके भी तीन वर्जन्स यहाँ पे आए होंगे।
दूसरा वर्जन ऐसा है और तीसरा वर्जन ऐसा है। अब आप बताइए कौन सा ज़्यादा बेटर लग रहा है, तो क्या photoshop ने यहाँ पे सही से काम किया है या नहीं किया है, ये भी आप बताइएगा। अब अगला चैलेंज और है कि हम यहाँ से इसकी जो दाढ़ी है इसको क्लीन शेव करके देखते हैं। वैसे आपको photoshop में करना पड़ता ना, बड़ा मेहनत आपको लगती है, लेकिन क्या ये इसको क्लीन शेव कर सकता है? तो सिंपली हम इसको यहाँ से सेलेक्ट करेंगे जहाँ तक इसका पूरा जो दाढ़ी वाला एरिया है, और यहाँ से भी हम इसको सेलेक्ट करेंगे इस तरह से। और अभी Generative Fill में जाके हम यहाँ पे लिखेंगे क्लीन शेव और जनरेट पे क्लिक करेंगे। अब देखते हैं जादू। तो यहाँ पे जो शेविंग है थोड़ी सी क्लीन तो की है, पहले की तरह तो नहीं है, लेकिन पहले इस तरह का था और अब इस तरह का है। तो थोड़ा बहुत तो मेहनत की है photoshop ने, लेकिन उस तरह से नहीं कर पाया जिस तरह से हम चाह रहे थे। तो आप बताइएगा कि इस चैलेंज में photoshop कितने हद तक पास हुआ, दस में से कितने नंबर देना चाहेंगे। अब चलिए बढ़ते हैं अपने अगले चैलेंज की तरफ। तो यहाँ पे हमारे पास ये पर्सन है और उन्होंने ये कैप लगा रखी है। अब मैं चाह रहा हूँ कि ये कैप ना रहे और इनके जो नेचुरल हेयर हैं वो हमें दिखाई दें। तो सिंपल हम क्या करेंगे, इसे यहाँ से सेलेक्ट करेंगे और इस बार ना मैं कोई भी प्रॉम्प्ट नहीं डालूंगा और मैं सिंपल देखना चाहूँगा कि photoshop इसे किस तरह से डील करता है। सो Generative Fill पे मैं क्लिक करूंगा और यहाँ से सिंपल मैं इसे जनरेट कर दूंगा। तो अभी देखते हैं कि photoshop इस फोटोग्राफ को किस तरह से ट्रीट करता है, क्या वो समझ जाता है कि हम ये कैप हटाना चाह रहे हैं। तो देखिए photoshop ने बिना प्रॉम्प्ट के ये फोटो कुछ इस तरह का बना दिया है। कलर टोन वगैरह आप सब कुछ चेक कर सकते हैं और यहाँ पे तीन वर्जन्स दिए गए हैं। तो पहला आपने देख ही लिया, इसके बाद हम दूसरा देखेंगे और हम तीसरा देखेंगे। तीसरा वर्जन कुछ इस तरह का है। तो अभी तक हमने यहाँ पे कोई प्रॉम्प्ट नहीं डाला था, अभी हम यहाँ पे लिख देते हैं हेयर और इसके बाद इसे हम यहाँ से जनरेट कर देते हैं। अब देखते हैं कि ये जब हमने यहाँ पे प्रॉम्प्ट डाला है हेयर का, तब ये किस तरह के बाल यहाँ पे इस फोटो के ऊपर लगाता है। तो देखिए जैसे मैंने यहाँ पे हेयर प्रॉम्प्ट लिखा तो photoshop ने यहाँ पे फोटो के अकॉर्डिंग हेयर्स बनाने की कोशिश की है। इसके भी तीन वेरिएंट्स यहाँ पे होंगे, दूसरा इस तरह का है और तीसरा इस तरह का है। आप बताइएगा कि कौन सा ज़्यादा बेस्ट लग रहा है और इस वाले फ़ोटो के लिए, इस वाले चैलेंज के लिए आप कितने अंक देना चाहेंगे। एक प्रैक्टिकल इसमें हम और करके देखेंगे, इन की हम यहाँ पे जो है शेविंग है, जो दाढ़ी है, उसको थोड़ा सा बड़ा करके देखते हैं। पिछले वाले फ़ोटो पे तो नहीं कर पाया था, लेकिन क्या इसमें ये इसकी दाढ़ी को बढ़ा सकता है। तो पूरा एरिया हम यहाँ से इस तरह से सिलेक्ट कर लेंगे जहाँ तक हमको दाढ़ी चाहिए, और नीचे भी इस तरह से। और अब यहाँ पे हम लिखेंगे एक प्रॉम्प्ट। तो यहाँ पे देखो सिंपल जो प्रॉम्प्ट है हमने बियर्ड लिखा है, इसके अलावा कुछ भी नहीं लिखा है। अब हम इसे जनरेट करके देखते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो कुछ इस तरह की दाढ़ी अभी यहाँ पे इसने लगाई है। दूसरे वाले ऑप्शन को चेक करेंगे, उसके बाद तीसरे वाले ऑप्शन को चेक करेंगे और आप नीचे कमेंट करके बताएंगे इस फोटो के लिए कौन सा वाला ऑप्शन ज़्यादा बेस्ट था और photoshop के ai ने कैसा काम किया इस फोटो के साथ में। तो अब बढ़ते हैं हमने अगले चैलेंज की तरफ। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि ये एक पिक्चर है जो मैंने पिक्साबे से ली है और ये एक अधूरी पिक्चर है क्योंकि इसमें इसका जो चेहरा है वो नहीं दिख रहा है, टेबल के इस साइड में क्या रखा है, किस तरह का एनवायरनमेंट है, वो कुछ भी नहीं दिख रहा है। और अभी हम इसको एक्सपेंड करके देखेंगे कि क्या ये photoshop इसको सोच सकता है, इसको इमेजिन कर सकता है कि ये जो एनवायरनमेंट है, ये जो फोटो खींचा गया होगा, यहाँ के आसपास का एनवायरनमेंट कैसा होगा। तो आपको जाना है क्रॉप टूल पर और इसको थोड़ा सा हम इस साइड में एक्सपेंड करेंगे और थोड़ा सा ऊपर एक्सपेंड करेंगे और इसको छोड़ देंगे हम यहाँ से इस तरह से। अभी हम टुकड़ों में इसको एक्सपेंड करके देखेंगे तो यहाँ से मैं इस फोटो को इस तरह से सेलेक्ट करूँगा और सबसे पहले यहाँ से Generative Fill को यूज़ करूँगा। अभी देखते हैं कि यहाँ पे ये किस तरह का इसको जनरेट कर पाता है, क्या ये सोच पाता है कि इस साइड में क्या हो सकता है। तो देखो यहाँ इसने इमेजिन कर लिया कि इस साइड में इस तरह का कुछ हो सकता है। अब हमने ऊपर का जो एरिया है वो भी सेलेक्ट कर लिया है। अब Generative Fill यूज़ करेंगे और सिंपल जनरेट करके देखेंगे तो क्या ये टूल इनका चेहरा बना पाता है, सोच पाता है चेहरे के बारे में या नहीं, और इन्वायरमेंट को create कर पाता है या नहीं। तो देखिए इसने कुछ इस तरह का यहाँ पे चेहरा create किया है कि ये एक महिला बैठी हैं जो ये बुक पढ़ रही हैं और टाइप भी करती जा रही हैं। अब इसको हम दूसरा वेरिएंट चेक कर लेते हैं इसका, वो कुछ इस तरह का आया है और तीसरा कुछ इस तरह का आया है। तो यहाँ भी मुझे लगता है कि photoshop ने बहुत हद तक बहुत अच्छा काम किया है कि हम कुछ ऐसे स्टॉक फ़ोटोज़ डाउनलोड कर लेते हैं जो कंप्लीट नहीं होते हैं। अब मुझे वो फ़ोटो कहीं पे यूज़ करना है तो मैं यहाँ से इस तरह से आ, कुछ नई चीज़ें जनरेट कर सकता हूँ और एक इमेजिनरी फ़ोटोग्राफ्स बना सकता हूँ। तो आप अंक दे के बताइएगा इस फोटो को आप कितना अंक देना चाहेंगे। अब चलिए बढ़ते हैं अपने अगले चैलेंज की तरफ, जो एक इंडियन बैकग्राउंड में खिंचा हुआ फोटो है और यहाँ पे इसको मैं एक्सपेंड करूँगा। क्या ये यहाँ पे भारतीय सड़कों के हिसाब से इमेजिन करके ये बाकी का जो बैकग्राउंड है उसको जनरेट कर सकता है या नहीं। सो क्रॉप टूल पे जाके इसको भी थोड़ा सा एक्सपेंड करते हैं इस तरफ और डबल क्लिक करके छोड़ देते हैं। उसके बाद सिलेक्शन टूल से जाके इस तरह से सेलेक्ट करेंगे, बस जिसमें आधी आ जाएगी और यहाँ से बस Generative Fill पे जाके सिंपली इसको जनरेट कर देंगे। सो अभी पता चलेगा कि क्या Adobe Photoshop इस भारतीय सड़क के हिसाब से, भारतीय ट्रैफिक के हिसाब से इमेजिन कर सकता है या नहीं। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि इसने बहुत हद तक सिमिलर सिमिलर ये जो इस साइड का हिस्सा है ये बनाया है। अब इसने तीन रिजल्ट दिए हैं। अगला रिजल्ट हम यहाँ पे देखते हैं, देखो कुछ इस तरह का है और इसके आगे वाला जो रिजल्ट है वो कुछ इस तरह का है। लेकिन मुझे ये वाली जो गाड़ी है वो लग नहीं रही है कि इंडियन है। तो जो सबसे पहला वाला था वो थोड़ा बहुत भी लग रहा था कि हाँ इसने कहीं हद तक ठीक बनाया है। तो आप अंक देख बताइएगा कितने अंक आप इस फोटो को देना चाहेंगे, कमेंट करिएगा नीचे, बताइएगा क्या ये फोटो इसने ठीक बनाया है या नहीं। तो देखो यहाँ पे इस फोटोग्राफ में क्या है ना, एक ग्रिड के अंदर एक मकड़ी का जाला लगा हुआ है। अब यहाँ से कुछ हटाने वाले तो है नहीं, अगर हम चाहें तो वो हटा सकते हैं, लेकिन मैं चाह रहा हूँ कि यहाँ पे एक स्पाइडर आ जाए। तो पहले के सारे फोटो में हमने एक्सपेंड किया, चीज़ों को लगाया, लेकिन यहाँ पे मैं चाह रहा हूँ कोई एक ऑब्जेक्ट आ जाए, एक स्पाइडर आ जाए जो जाला बुनती हुई हमें दिखाई दे। तो सिंपल हम सिलेक्शन टूल पे जाएंगे और यहाँ इतना एरिया हम सेलेक्ट कर लेंगे जहाँ पे हमें स्पाइडर लगानी है और Generative Fill पे जाके यहाँ पे एक स्पाइडर टाइप कर देंगे और इसे यहाँ से जनरेट कर देंगे। तो देखो यहाँ पे स्पाइडर या मकड़ी आ गई है जो जाला बुन रही है। तीन वेरिएंट दिए हैं, तीनों को एक बार देख लेते हैं कौन सा ज़्यादा अच्छा है, और अगर आपको लगता है तीनों में से कोई अच्छा नहीं है तो यहाँ से आप दोबारा से जनरेट कर सकते हो। अब यहाँ से अगर आपको लगता है कि नहीं स्पाइडर नहीं स्पाइडर मैन चाहिए, तो फिर स्पाइडर मैन टाइप कर देंगे और देखेंगे क्या ये स्पाइडर मैन जनरेट कर पाएगा या नहीं। तो एक बार स्पाइडर मैन टाइप करके देख लेते हैं और देखते हैं कि यहाँ पे स्पाइडर मैन आ पाएगा या नहीं आ पाएगा स्पाइडर की जगह। तो देखो मैंने स्पाइडर मैन टाइप किया था, लेकिन यहाँ पे अभी भी मुझे स्पाइडर ही दिख रही है, स्पाइडर मैन मुझे कहीं दिखाई नहीं दिया है। इसके लिए आप कितने अंक देंगे नीचे कमेंट करके बताइएगा।
अभी हम बढ़ते हैं अपने अगले चैलेंज की तरफ। अब इस फोटोग्राफ में हमारे पास एक छोटा सा बच्चा दौड़ लगा रहा है। मैं चाह रहा हूँ कि इसके साथ में ना एक डॉग भी हो जो इसके साथ दौड़ लगा रहा हो। तो सिंपल इस एरिया को आप सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे Generative Fill में जाके एक डॉग टाइप कर देंगे, रनिंग डॉग, और इसके बाद इसे जनरेट करके देखेंगे। तो देखो यहाँ पे एक रनिंग डॉग आ गया है, लेकिन ये ऐसा लग रहा है कि इस पर हमला करेगा। इसको आगे बढ़ा के देखते हैं, तीसरा रिजल्ट देखते हैं। तो ये कुछ इस तरह का आया है। अब यहाँ पे हम लेब्राडोर डाल देते हैं। तो देखो मैंने यहाँ पे लिख दिया है running dog Labrador with belt. और देखो अभी यहाँ पे जो डॉग है वो पहले से ज़्यादा पालतू लग रहा है। एक दो रिजल्ट हम आगे बढ़ा के देखेंगे, जो भी आपको अच्छा लगे आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो ये वाला जो रिजल्ट है वो मुझे ज़्यादा अच्छा लग रहा है। मैं एक बार आपको जूम करके दिखा देता हूँ। देखो इस तरह का आया है। तो इस चैलेंज के अंदर भी photoshop पास हो चुका है। आप बताइएगा कि आपको कैसा लगा। अब एक लास्ट चैलेंज लेते हैं और करके देखते हैं क्या photoshop उसे कर पाता है या नहीं। अब यहाँ पे एक लड़की है जो कि इस तरह की सड़क पे चल के जा रही है, और तो यहाँ से हम पहले इसको ऑब्जेक्ट सिलेक्शन टूल से सेलेक्ट कर लेंगे और इसको यहाँ से इन्वर्ट सिलेक्शन करेंगे सिंपल, क्योंकि हमें सिर्फ बैकग्राउंड के ऊपर काम करना है, इसके ऊपर काम नहीं करना है। अब Generative Fill में जाएंगे और यहाँ पे लिखेंगे, तो हम चाह रहे हैं कि यहाँ ना जाके माउंट एवरेस्ट के किसी पहाड़ पे हो जहाँ पे ग्रीन कलर की लेक हो। तो देखिए मैंने यहाँ पे प्रॉम्प्ट डाल दिया है Mount Everest with green lake और मैं इसे यहाँ से जनरेट करता हूँ। तो आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत इसने ये बना के दिया है। हम दूसरा रिजल्ट देखते हैं। दूसरा बैकग्राउंड कुछ इस तरह का है और तीसरा बैकग्राउंड कुछ इस तरह का है। एक बार इसे और जनरेट कर लेते हैं, कुछ और रिजल्ट लेके देख लेते हैं क्या हमें कुछ और अच्छे रिजल्ट अगर इससे मिल जाएं तो। तो अभी कुछ इस तरह का ये जो रिजल्ट है हमें मिला है। अब मैं चाह रहा हूँ ये वाला जो एरिया है इसमें थोड़ी सी स्नो आ जाए, सो मैं इसे यहाँ से इस तरह से सेलेक्ट करूँगा पूरे एरिया को इस तरह से, ठीक है, और यहाँ पे डाल दूंगा स्नो और यहाँ से इसे जनरेट कर दूंगा। तो आप देखो जो नेचुरल बर्फ़ होती है वो इस तरह की होती है। तीन रिजल्ट हैं, तीनों को एक बार चेक कर लेते हैं। तो ये कुछ इस तरह का है, ये ज़्यादा अच्छा मुझे लग रहा है। तो इस वीडियो के अंदर हमने photoshop को बहुत सारे जो चैलेंजेस हैं वो दिए। अब देखिए ai कहाँ तक पहुँच गया, आप इमेजिन नहीं कर सकते वो वो चीज़ें ai बना सकती है और इतनी परफेक्टली बना सकती है, इसका अंदाज़ा शायद बहुत कम लोग लगा पा रहे होंगे। सो आपका क्या विचार है इस photoshop के ai के बारे में, Generative Fill के बारे में, नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और अगर इसी तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इंपॉर्टेंट वीडियोज़ के जो लिंक हैं वो नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं, उनको भी जाके चेकआउट कर लीजिएगा। मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।